आपने चाय तो बहुत तरह से बनाई भी होगी और बहुत तरह से पी भी होगी। आज हम एकदम से नए तरीके से आपको चाय बनाने का तरीका बताएँगे। एकदम हटकर है, एकदम नया है। शायद ही आपने इस तरह से चाय बनाकर पी होगी। तो चलिए शुरू करते हैं एक यूनिक चाय जो पीने में भी बहुत टेस्टी लगती है और ये झटपट भी बन जाती है। तो यहाँ पर देखिए हमने भगोना को गैस के ऊपर चढ़ा दिया है। अब इसकी फ्लेम को हम थोड़ा सा स्लो कर देंगे। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, लेंगे चीनी। चीनी को हम कैरमलाइज करेंगे। तो आपको मान लो दो चम्मच चीनी की आवश्यकता है चाय के लिए, तो आप एक चम्मच को मतलब यहाँ पर कैरमलाइज कैरमलाइज कर लीजिएगा। हम क्या कहते हैं, अपने आवश्यकता अनुसार यहाँ पर चीनी डाल रहे हैं। अभी आधी चीनी हम इसमें डालेंगे, आधी चीनी हम बाद में डालेंगे। तो हम दो राउंड में चीनी का इस्तेमाल करने वाले हैं। तो अब ये देखिए जो चीनी है हमने बर्तन पे रख दिया और इसको हमने गैस पर चढ़ा दिया है। इस तरह से आप चाय बनाएंगे बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए इसको थोड़ी देर हम इसी तरह से रखा रहने देते हैं। हल्का हल्का थोड़ा गर्म हो जाएगा तो ये फिर पिघलती है। अब इस तरह से थोड़ा थोड़ा आप इसको ऐसे करके चलाते रहिए। ये देखिए गीलापन इसमें आ गया है। इस तरह से चलाते रहेंगे तो जो चीनी है बहुत अच्छे से कैरमलाइज होती है। ये देखिए पानी बिल्कुल भी नहीं डाला है और चीनी जो है वो पिघलना शुरू हो गई है। इस तरह से आप चलाते रहिए। ये देखिए इस चाय का स्वाद अपने आप में एकदम यूनिक है, बहुत टेस्टी है। ये देखिए कितनी आसानी से जो चीनी है ये आराम से पिघल गई, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं हुई और कोई झंझट नहीं बंद होती है इस तरह से चाय बनाने में। ये देखिए चीनी कितनी अच्छे से जो है ना ये आराम से पिघल गई है। अब इसको हल्का सा और कलर चेंज कर देंगे। अब ये देखिए इस तरह सा कलर जो है वो आ गया है। ये देखिए गैस की फ्लेम को हमने बहुत तेज नहीं किया है, इस तरह से है। तो ये देखिए चीनी ने अपना कलर जो है वो एकदम बदल दिया है, जली भी नहीं है और अच्छे से ये हो गया है। तो अब इसको हम ज्यादा नहीं करेंगे। अब इसमें डाल दीजिए पानी।
तो पानी आप अपनी आवश्यकता अनुसार ही डालिएगा, जितना आपको चाय के लिए ज़रूरी हो। और फिर इसमें दूध भी पड़ता है तो दूध भी आप अपने आवश्यकता अनुसार ही डालिएगा। हम यहाँ पर क्या करेंगे, फिफ्टी परसेंट दूध और फिफ्टी परसेंट हम इसमें पानी रखेंगे। तो अब ये देखिए हमने पानी जो है इस तरह से हमने कर दिया है। अब ये देखिए हमारे पास है लौंग और इलायची और ये है हमारे पास अदरक का टुकड़ा। तो अब इसको हम थोड़ा सा कूट लेते हैं। तीनों चीज़ें अब ये देखिए हमने अच्छे से कूट ली हैं। अब इसको हम डाल देंगे चाय पर और इसको हम थोड़ी देर उबलने देते हैं। अब थोड़ी सी उबल गई है तो अब इसमें आप डाल दीजिएगा चाय पत्ती। चाय पत्ती कोई भी आप ले लीजिए अपनी सुविधा अनुसार। तो जितनी आपको चाय पत्ती स्ट्रांग पीनी हो उतनी आप कम ज़्यादा डाल लीजिएगा। आप थोड़ी सी चीनी हम फिर से डाल देंगे, यानी 50 परसेंट हमने कैरमलाइज किया है, 50 परसेंट चीनी हम अब डाल देंगे। तो बस इन सबको डाल के थोड़ा सा और उबाल लेते हैं। थोड़ी देर उबल गई है तो अब इसमें हम डाल देंगे दूध। तो दूध हम इतना डाल रहे हैं। अब इसमें अच्छे से उबाल आ जाने देते हैं। अब इसको एक मिनट के आसपास अच्छे से उबाल लीजिए। गैस की फ्लेम ये देखिए अभी तेज हमने की हुई है। बस इसको अच्छे से उबालते हैं जिससे जो पूरा फ्लेवर है चाय में अच्छे से उतर के आ जाता है। आजकल तो सर्दियां भी चल रही हैं तो इस तरह की चाय पीने का आनंद ही कुछ अलग है। अदरक है, काली मिर्च, कुछ भी आप डाल के बनाएं, सर्दियों में चाय अच्छी लगती है। हमने तो इसमें डाला है अदरक है, लौंग है और इलायची है। इन तीनों का फ्लेवर जो है ना चाय में बहुत अच्छा लगता है। आप भी बनाइएगा, यकीन मानिए आपको इस तरह से चाय जो हमने बनाने का तरीका हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं आपको बहुत अच्छा लगेगा। चाय बनाइएगा, पीजिएगा, कमेंट करिएगा ज़रूर कि आपको ये तरीके से चाय आपने बनाई थी तो आपको कैसी लगी है। तो ये देखिए चाय जो है हमारी अच्छे से उबल गई है। चाय बनने में बिल्कुल भी देर नहीं लगती है, फटाफट चाय बन गई है। इस समय बाहर जो है बहुत ठंडा है, शाम का समय भी हो गया है। तो चाय हमने बनाई है, आपके साथ भी हमने शेयर की है, आप भी बनाइएगा। और ये देखिए अच्छे से हमारी चाय उबल गई है। तो अब हम जो फ्लेम है ये हम बंद कर देते हैं और इसको हम फटाफट छानते हैं। ये देखिए स्वादिष्ट चाय बनकर तैयार हो गई है। तो आप भी बनाइएगा और पीजिएगा। तो मिलते हैं इसी तरह की एक और अच्छी हेल्दी टेस्टी और बहुत ही सिंपल रेसिपी के साथ। तब तक see you, take care, bye bye.